पूरा इंडिया 21 दिन के लिए लॉगडाउन है और इस बीच में उन लोगों का क्या होगा जो डेली दिहारी मज़ूरी करके अपना पेट पालते हैं उन लोगों के लिए अगर आप घर बैठे डोनेशन करना चाहते हैं अगर आप उन लोगों की कुछ मदद करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है आपके पास तीन ओप्शन है जिसके तुरू आप उन लोगों की घर बैठे मदद कर सकते हैं सबसे पहला जो है वो Zomato है Zomato अपना एक campaign चला रहा है Zomato एक online food delivery करने वाली service है और Zomato feeding India एक campaign चला रहा है और इस campaign में आप participate कर सकते हैं इसमें आप minimum 500 उपीज जो है वो donation कर सकते हैं और अगर आप minimum 500 उपीज यहां donation करते हैं तो आप एक family को support कर सकते हैं उसी तरीके से आप चाहें तो एक से जादा 3, 5, 10 जितना चाहें आप उतनी families को support कर सकते हैं सरफ आपको donation देनी हैं और इसके लाबा इसमें बताना चाहता हूं कि उस 500 उपे में आटा चावल दालें और जो भी जरूरी चीजे होगी वो उनको महिया करवाई जाएंगी और इसमें आप payment जो है वो online UPI debit card credit card से कर सकते हैं pen detail आपको यहां भी भरनी होगी और दूसरी option जो है वो आपके पास Paytm की है Paytm में आप अपना एक contribute की option है चाहां पर जाकर आप minimum 10, 20, 50, 100 जितना चाहें आप वहाँ पे उतना contribute कर सकते हैं मान लीजे आपके पास 500 रुपीस आप नहीं effort कर सकते तो आप 10, 20, 50 जितना चाहें आप Paytm के थ्रू कर सकते हैं Paytm भी lieboy और कुछ और चीजें जो हैं जैसे hand washer related होगी sanitizer हो गया या फिर कुछ खाने पीने की चीजें होगी उन चीजों को महिया करवाएगा और जो तीसरी option है वो farm easy की तरफ से है farm easy में भी आप अपना पैसा donate कर सकते है और वो भी जो doctors है या इसके लावा जिन लोगों को mask की जरूरत है उन लोगों को mask प्रवाइड करवाएगी और जरूरी equipment जो हैं वो प्रवाइड करवाएगी so description में मैंने नीचे link दे हैं या फिर आप Zomato की official जो social platform है जैसे Twitter है Instagram है Facebook है जहां पर भी आप चाहें आप वहा लोगदान इसमें जरूर दीजिए thank you so much